Hello everyone and welcome to DSGuruji. Rajasthan GK special test classes में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इसमें आपसे राजस्थान जीके के 100 Most Important Questions पूछे जाएंगे, जिसका करेक्ट आंसर आपको बताना है। ये क्वेश्चंस आगामी एग्जामिनेशंस के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं और ये क्वेश्चंस एग्जामिनेशंस के लिए अति संभावित हैं। इन क्वेश्चंस का पीडीएफ आप हमारी Website से डाउनलोड कर सकते हो। हमारी Website है www.dsguruji.com और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है, जहां से आप इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। तो शुरुआत करते हैं राजस्थान जीके के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की। पहला प्रश्न है, स्वामी भक्त पन्ना धाय ने अपने पुत्र का बलिदान देकर उदय सिंह को बचाया था, उनके पुत्र कौन थे? पन्ना धाय के बारे में आप सभी ने सुना होगा, बहुत बड़ा बलिदान उन्होंने दिया था, अपने पुत्र का बलिदान उन्होंने दिया था और उनके पुत्र का नाम था चंदन, जिसका बलिदान देकर उन्होंने उदय सिंह को बचाया था। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना प्रश्न है, किसके समय में अफगान आक्रमणकारी नादिर शाह ने दिल्ली पर आक्रमण किया था? वो व्यक्ति जिसके काल में या जिसके समय में अफगान आक्रमणकारी नादिर शाह ने दिल्ली पर आक्रमण किया था, तो वो समय था जगत सिंह द्वितीय का, जिस समय नादिर शाह ने दिल्ली पर आक्रमण किया था। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना क्वेश्चन है, राजस्थान में वस्तुनी हुरडा सम्मेलन आयोजित करवाया, किसके द्वारा इस सम्मेलन का आयोजित करवाया गया था? हुरडा सम्मेलन का इसका जो आयोजन आयोजन करवाया गया था, इसका आयोजन करवाया गया था महाराणा जगत सिंह द्वितीय के द्वारा। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना प्रश्न है, राजस्थान में तात्या टोपे को शरण देने वाले सामंत कौन थे? वो वो सामंत जिन्होंने राजस्थान में तात्या टोपे को शरण दी थी, उनका नाम है कोठारिया का रावत जोत सिंह, जिन्होंने तात्या टोपे को राजस्थान में शरण दी थी। बी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला अपना क्वेश्चन है, जहांगीर ने दिल्ली के किस शासक को सरबुलंद राय की उपाधि दी? तो वो शासक जिसको सरबुलंद राय की उपाधि दी गई थी, बूंदी के शासक थे वो, और उनको जहांगीर के द्वारा ये उपाधि दी गई थी, तो उन शासक का नाम है राव रतन हाड़ा। इनको जो है जहांगीर ने बुलंद राय की उपाधि दी थी। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा, ध्यान रखिएगा आप इस क्वेश्चन के आंसर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेवाड़ के किस महाराणा ने 1818 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी से संधि की थी? तो इसका आंसर आपको बताना है, मेवाड़ के किस महाराणा ने 1818 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी से संधि की थी? उन महाराणा का नाम है महाराणा भीम सिंह, जिन्होंने 1818 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी से संधि की थी। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, राजस्थान वस्तुनिष्ठ में एक मुट्ठी भर बाजरे के लिए सारे राजस्थान की बादशाहत खो देता, यह वाक्य किसका है? यह वाक्य किसने कहा था या यह कथन किसका है? ऐसे क्वेश्चंस एग्जामिनेशंस में जरूर आते हैं। ये क्वेश्चन काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है और इसका जो आंसर होगा वो होगा शेरशाह को। ये जो कहा था कि मैं एक मुट्ठी भर बाजरे के लिए सारे हिंदुस्तान के बादशाहत खो देता, ये कथन है शेरशाह का। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा।
अगला अपना प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे रावल की उपाधि प्रदान की गई थी? वो व्यक्ति जिसे रावल की उपाधि प्रदान की गई थी तो उनका नाम है बप्पा रावल। इनको बप्पा रावल के नाम से भी जाना जाता है। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना प्रश्न है, पृथ्वीराज चौहान का समकालीन गहड़वाल है। पृथ्वीराज चौहान का समकालीन गहड़वाल जो है उनका नाम है जयचंद। ये गहड़वाल वंश से बिलोंग करते थे, इसलिए इनको गहड़वाल कहा गया है। डी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वीराज चौहान के अल्पायु में शासन का प्रबंध कौन करता था? पृथ्वीराज चौहान के अल्पायु में शासन का प्रबंध जो किया करती थी वो क्या करती थी उनकी माँ कपूरी देवी। ये ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना क्वेश्चन है, बीकानेर को किस शासक को जोगलधर बादशाह की उपाधि से सम्मानित किया गया था? बीकानेर के वो शासक जिनको जोगलधर बादशाह की उपाधि से सम्मानित किया गया था उस शासक का नाम क्या है? तो उनका नाम है महाराणा कर्ण सिंह। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना क्वेश्चन है, औरंगजेब द्वारा माही मारातीस की उपाधि से किसे सम्मानित किया गया था? औरंगजेब के द्वारा जिसे माही मारातीस की उपाधि से सम्मानित किया गया था उस व्यक्ति का नाम है महाराजा अनूप सिंह। इसको औरंगजेब के द्वारा माही मरातीस की उपाधि दी गई थी। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना क्वेश्चन है, बेगम मरियम उज्जमानी को नाम से प्रसिद्ध थी। ये कौन से नाम से प्रसिद्ध थी बेगम मरियम उज्जमानी? इनको और अन्य किस नाम से जाना जाता था? तो इनको जिस नाम से जाना जाता था वो जाना जाता था राजा भगवंत दास की पुत्री जो सलीम की पत्नी थी। इस अन्य नाम से भी ये प्रसिद्ध थी। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, राजस्थान के इतिहास में वीर हाड़ी रानी के नाम से विख्यात वह वीरांगना कौन थी जिसने युद्ध भूमि में जाते समय अपनी अपने पति को निशानी के तौर पर अपना सिर काट कर दे दिया था? जिन्होंने अपने पति को अपना सिर काट कर दे दिया था उन्हें हाड़ी रानी के नाम से जाना जाता है और उनका जो रियल नेम था वो था सलह कंवर। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, कोटा रियासत का वीर दुर्गादास राठौर किसे कहा जाता है? कोटा रियासत का वीर दुर्गादास राठौड़, कोटा रियासत के वीर दुर्गादास राठौर की अगर बात की जाए तो ये जाना जाता है झाला जालिम सिंह को। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। बहुत ही महत्वपूर्ण ये प्रश्न है। अगला प्रश्न है, राजस्थान में वैष्णव धर्म का उल्लेख सर्वप्रथम किस अभिलेख में मिलता है? वैष्णव धर्म का उल्लेख जिस अभिलेख में मिलता है सबसे पहले वो अभिलेख था घोसुंडी अभिलेख। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। इसी में सबसे पहले वैष्णव धर्म का उल्लेख किया गया था और इसी में सबसे पहले वैष्णव धर्म का उल्लेख मिला है। सी डी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसको मारवाड़ का भूला हुआ नायक कहा जाता है?
वो व्यक्ति जिसे मारवाड़ का भूला हुआ नायक कहा जाता है उनका नाम है राव चंद्रसेन। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, बीकानेर के किस शासक ने मुगलों की जीवन पर्यंत सेवा की है? बीकानेर के वो शासक जिन्होंने मुगलों की जीवन पर्यंत सेवा की है उनका नाम है महाराजा राय सिंह। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना क्वेश्चन है, जूनागढ़ दुर्ग का निर्माण किसने करवाया था? जूनागढ़ दुर्ग बीकानेर में स्थित है, बीकानेर दुर्ग भी इसको बोला जाता है और इसका निर्माण जिनके द्वारा करवाया गया था उनका नाम है महाराजा राय सिंह। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, बीकानेर के महाराजा राय सिंह को मुंशी देवी प्रसाद द्वारा दी गई संख्या कौन सी थी? किस संज्ञा से उनको नवाजा गया था, कौन सी संज्ञा उनको दी गई थी? तो महाराजा राय सिंह को मुंशी देवी प्रसाद के द्वारा जो संज्ञा दी गई थी वो संज्ञा थी राजपूताने के करण की संज्ञा उनको दी गई थी। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना क्वेश्चन है, अकबर द्वारा राजपूत राजाओं में सर्वोच्च मनसब प्रदान किसको किया गया था? तो अकबर द्वारा राजपूत राजाओं में जो सर्वोच्च मनसब प्रदान किया गया था वो किया गया था राजा मानसिंह को। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, सर्वाधिक विश्वस्त राजपूत राजा मानसिंह को काबुल का सूबेदार कब बनाया गया था? जो सर्वाधिक विश्वस्त राजा थे राजस्थान के मानसिंह, इनको काबुल का सूबेदार कब बनाया गया था? तो इनको जो काबुल का सूबेदार बनाया गया था, इनको काबुल का सूबेदार बनाया गया था 1588 में इनको काबुल का सूबेदार बनाया गया था और ये राजस्थान के सबसे विश्वस्त राजपूत राजा थे, इनका नाम है मानसिंह। ध्यान रखिएगा, सी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, राजा मानसिंह को बिहार का गवर्नर कब बनाया गया था? राजा मानसिंह प्रथम जिनको बिहार का गवर्नर बनाया गया था, तो इनको जो बिहार का गवर्नर बनाया गया, इनको बिहार का गवर्नर बनाया गया था 1587 में। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना क्वेश्चन है, औरंगजेब की मृत्यु के बाद उसके उत्तराधिकारी बहादुर शाह ने किस रियासत की राजधानी का नाम मेमीनाबाद रख दिया? तो जिस रियासत के नाम राजधानी का नाम इन्होंने मेमीनाबाद रख दिया था बहादुर शाह ने, उस रियासत का नाम है आमेर। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना क्वेश्चन है, वह प्रशस्ति जिसमें बप्पा के हारित ऋषि की कृपा से राज्य प्राप्ति का उल्लेख है। तो जो हारित ऋषि की कृपा से राज्य प्राप्ति का उल्लेख मिलता है वो मिलता है वैद्यनाथ मंदिर प्रशस्ति में। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना क्वेश्चन है, निम्न में से किसे चौहान शिलालेखों में मतंगा कहा गया है? वो व्यक्ति जिन्हें चौहान शिलालेखों में मतंगा के नाम से जाना गया है उनका नाम है विग्रह राज द्वितीय। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना प्रश्न है, जो दृढ़ राखो धर्म को ती ही राखे करतार शब्द किस राज्य के राज चिन्ह में अंकित है? ये शब्द किस राज्य के राज चिन्ह में अंकित है? तो ये शब्द जिस राज्य के राज चिन्ह में अंकित है वो शब्द है, वो राज चिन्ह है मेवाड़ का। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, किस चौहान शासक ने पुष्कर में वाराह मंदिर का निर्माण करवाया था? वो चौहान शासक जिन्होंने पुष्कर में वाराह मंदिर का निर्माण करवाया था उनका नाम है अणोराज। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना क्वेश्चन है, सामान्य व्यक्तियों को गृह, कुआं, बावड़ी, तालाब, राजमहल आदि के निर्माण विषयक जानकारी किस ग्रंथ में मिलती है? तो जो कुआं बनाया जाता है, बावड़ी बनाई जाती है, तालाब बनाए जाते हैं, राजमहल बनाए जाते हैं, इनके निर्माण की जो विषयक विषयक जानकारी मिलती है ये जिस ग्रंथ से मिलती है वो ग्रंथ है राजवल्लभ मंडन। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना क्वेश्चन है, राजस्थान वस्तुनिष्ठ मेवाड़ के किस महाराणा ने औरंगजेब के विरुद्ध अजीत सिंह की सहायता की है? औरंगजेब के विरुद्ध जिसने अजीत सिंह की सहायता की है उनका नाम है महाराणा राज सिंह। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। ये मेवाड़ के महाराणा थे जिन्होंने औरंगजेब के विरुद्ध अजीत सिंह की सहायता की थी। ए ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, राजस्थान में जो दासियां उपपत्नी के रूप में स्वीकार कर ली जाती थी उन्हें कहा जाता था। जिन्हें उपपत्नी के रूप में स्वीकार कर लिया जाता था वो दासियां होती थी, परंतु उनके उपपत्नी के रूप में इन्हें मान लिया जाता था। तो इनका इन्हें जो कहा जाता था, इन्हें कहा जाता था ख्वासन, पासवान और परदायत, ये तीनों ही नाम से इनको जाना जाता था। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का वह शासक जिसे हिंदू सुरत्राण एवं अभिनव भरताचार्य कहा जाता है, जिसे हिंदू सुरत्राण एवं अभिनव भरताचार्य कहा जाता है, उस शासक का नाम क्या है? तो उस शासक का नाम है राणा कुंभा। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना प्रश्न है, मेवाड़ के चार जावर में चांदी की खान किसके समय प्राप्त हुई थी? मेवाड़ के जावर में जो चांदी की खान प्राप्त हुई थी ये जिनके समय में प्राप्त हुई थी उनका नाम है राणा लाखा। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना क्वेश्चन है, कोटा राज्य का संस्थापक कौन था? वो व्यक्ति जिन्होंने कोटा की स्थापना की थी। तो कोटा राज्य के जो संस्थापक रहे हैं उनका नाम है माधो सिंह ने इसकी स्थापना की थी। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। यहाँ पर मिसप्रिंट हुआ है वर्ड, डी ऑप्शन इसमें करेक्ट है। अगला प्रश्न है, सर थॉमस रो को किस वर्ष राजस्थान ये आए थे? तो जो सर थॉमस रो है, यहाँ से सर थॉमस रो राजस्थान जिस वर्ष आए थे वो वर्ष है 1615 का, 1615 का ये वर्ष है। ए ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, बप्पा रावल का मूल नाम क्या था? इनको बप्पा को रावल की उपाधि दी गई थी और इनका जो मूल नाम था वो था कालभोज। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जा चुका है, फिर पूछे जाने की संभावना रखता है। सी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला अपना प्रश्न है, मेवाड़ के इतिहास में शासन का त्याग कर सौतेले भाई को राजा स्वीकार करने की भीष्म प्रतिज्ञा किसने की थी? तो वो व्यक्ति जिन्होंने शासन त्याग कर सौतेले भाई को राजा स्वीकार करने की भीष्म प्रतिज्ञा की थी उस व्यक्ति का जो नाम है वो नाम है चूड़ा। चूड़ा ने ये प्रतिज्ञा की थी। डी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, हवा महल का निर्माण कब और किसने करवाया? हवा महल के निर्माण की अगर बात की जाए तो इसका निर्माण जब करवाया गया था और जिसके द्वारा करवाया गया था उनका नाम है सवाई प्रताप सिंह ने इसका निर्माण करवाया था 1799 ईस्वी में। 1799 में इसका निर्माण हुआ था। सवाई प्रताप सिंह के द्वारा इसको निर्मित करवाया गया था। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, राणा कुंभा मेवाड़ की गद्दी पर कब बैठे? राणा कुंभा मेवाड़ की गद्दी पर बैठे थे 1443 ईस्वी में। बी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला अपना क्वेश्चन है, 1437 ईस्वी में सारंगपुर का युद्ध किन के मध्य हुआ था? 1437 ईस्वी में सारंगपुर का युद्ध हुआ था और ये युद्ध किन के मध्य हुआ था? तो उनका नाम है राणा कुंभा एवं मोड़ू के सुल्तान महमूद के बीच ये युद्ध हुआ था। ध्यान रखिएगा, डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट हो जाएगा। अगला अपना क्वेश्चन है, प्रसिद्ध मुस्लिम संत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती किसके शासनकाल में अजमेर आए थे? प्रसिद्ध मुस्लिम संत है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, इनकी दरगाह भी है अजमेर में और ये जिस जिसके शासनकाल में अजमेर में आए थे वो शासनकाल था पृथ्वीराज तृतीय का। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना क्वेश्चन है, पृथ्वीराज ने किस युद्ध में महमूद गोरी की सेना को बुरी तरह परास्त किया था? तो जिस युद्ध में महमूद गोरी की सेना को बुरी तरह परास्त किया था पृथ्वीराज ने, वो युद्ध था तराइन का पहला युद्ध। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान वस्तु पृथ्वीराज को शासन प्रबंध संभालने के बाद उसका प्रथम सैनिक अभियान किसके विरुद्ध था? तो उनका जो प्रथम सैनिक अभियान था, जिनके विरुद्ध उनका प्रथम सैनिक अभियान था, वो थे उनके चचेरे भाई नागार्जुन के विरुद्ध उनका प्रथम सैनिक अभियान था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहम्मद गोरी ने भारत के कई क्षेत्रों को विजित करने के बाद यहाँ का प्रशासन किसे सौंपा था? तो उन्होंने भारत के कई क्षेत्रों को विजित करने के बाद यहाँ का प्रशासन जिसे इन्होंने सौंपा था उनका नाम है कुतुबुद्दीन ऐबक। ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, तराइन के युद्ध का विस्तृत विवरण किस ग्रंथ से प्राप्त होता है? तराइन का जो युद्ध हुआ इसका विवरण किस ग्रंथ से प्राप्त होता है? तो वो ग्रंथ है पृथ्वीराज रासो। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, महाराणा संग्राम सिंह द्वारा किस युद्ध में मुगल शासक बाबर की सेना को हराया गया था? महाराणा संग्राम सिंह के द्वारा जिस युद्ध में मुगल शासक बाबर की सेना को हराया गया था वो युद्ध था बयाना का युद्ध। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना क्वेश्चन है, हिंदू पद कहा जाता है, हिंदू पद किसको कहा जाता है? तो हिंदू पद जिनको जाना जाता है हिंदू पद से वो है महाराणा सांगा। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। खानवा स्थान कहाँ पर पड़ता है? खानवा का युद्ध हुआ था, बहुत फेमस ये युद्ध था और खानवा स्थान जो पड़ता है ये पड़ता है रूपवास भरतपुर में। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, खानवा के युद्ध में राणा सांगा की हार का कारण क्या था? खानवा के युद्ध में राणा सांगा की हार का जो मेन रीजन था वो रीजन था महाराणा सांगा का प्रथम विजय के बाद तुरंत ही युद्ध न करके बाबर की सेना को तैयारी करने का समय देना, पुरानी युद्ध तकनीक और इसके साथ ही बाबर की तुलुगमा युद्ध पद्धति, जिसके चलते खानवा के युद्ध में राणा सांगा की हार हुई। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, कीका के नाम से कौन लोकप्रिय थे? वो व्यक्ति जिनको कीका के नाम से जाना जाता था और ये इस नाम से काफी लोकप्रिय थे, उनका नाम है महाराणा प्रताप। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, हल्दी घाटी कौन से जिले में स्थित है? हल्दी घाटी जो स्थित है ये स्थित है राजसमंद जिले में। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना प्रश्न है, प्रताप की सेना के हरावल का नेतृत्व किया था। प्रताप की सेना जो है इसके हरावल का नेतृत्व किसने किया था? तो इनके हरावल का जो नेतृत्व किया था वो किया था हकीम ने। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, सूर पठान अकबर ने उदयपुर का नाम क्या रखा था? सूर पठान अकबर, इन्होंने उदयपुर का जो नाम रखा था, नाम बदल दिया था उदयपुर का और इसका नाम रखा गया था मोहम्मदाबाद। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, मेवाड़ के रक्षक के रूप में स्मरण किया जाता है। मेवाड़ के रक्षक के रूप में जिन्हें जाना जाता है उनका नाम है महाराणा भामाशाह। भामाशाह उनका नाम है। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, दिवेर की जीत के बाद महाराणा प्रताप ने अपना निवास स्थान कहाँ पर बनाया था? दिवेर की जीत के बाद महाराणा प्रताप ने अपना निवास स्थान जो बनाया था, इन्होंने अपना निवास स्थान बनाया था चावंड में। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना क्वेश्चन है, मुगल बादशाह अकबर ने राणा प्रताप को मुगल अधीनता स्वीकार करने के लिए संधि प्रस्ताव लेकर अंतिम प्रयास को रूप में किसे भेजा था? तो अंतिम प्रयास के रूप में इन्होंने जिसे भेजा था उनका नाम है राजा टोडरमल। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना क्वेश्चन है, दिवेर का युद्ध किन किन के मध्य हुआ था? दिवेर का युद्ध लड़ा गया था और ये किन किन के मध्य लड़ा गया था ये आपको बताना है। तो ये जो युद्ध लड़ा गया था ये लड़ा गया था महाराणा प्रताप एवं मुगल किलेदार सुल्तान खां के बीच ये युद्ध हुआ था। ए ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, हल्दीघाटी युद्ध के बाद महाराणा प्रताप कहाँ गए थे? हल्दीघाटी का युद्ध हुआ और उसके बाद महाराणा प्रताप कुंभलगढ़ चले गए थे। ये ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, महाराणा प्रताप ने अपना अंतिम स्थायी जीवन कहाँ व्यतीत किया? इन्होंने अपना अंतिम स्थायी जीवन जहाँ पर व्यतीत किया था वो स्थान है चावंड। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना क्वेश्चन है, निम्न में से किस मुद्दे को लेकर मारवाड़ के महाराणा संग्राम सिंह एवं मांडू के सुल्तान महमूद के बीच युद्ध हुआ था? वो रीजन, वो कारण, वो मुद्दा जिसके चलते महाराणा संग्राम सिंह और मांडू के सुल्तान महमूद के बीच युद्ध छिड़ गया था और ये रीजन था मेदिनी राय के कारण ये युद्ध हुआ था। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना प्रश्न है, अकबर का विरोध करने वाला राजपूताना कौन है? वह राजपूताना जिसने अकबर का विरोध किया था और वह राजपूत थे राव चंद्रसेन। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना क्वेश्चन है, महाराणा सांगा को निम्न में से किस उपाधि से सम्मानित किया गया? महाराणा सांगा को निम्न में से जिस उपाधि से सम्मानित किया गया था वो उपाधि है हिंदू पथ की। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना क्वेश्चन है, कुंभा के शासनकाल में रणकपुर में जैन मंदिरों का निर्माण 1439 ईस्वी में किसने करवाया था? कुंभा के शासनकाल में रणकपुर में जैन मंदिरों का निर्माण 1439 ईस्वी में जिसने करवाया था उनका नाम है जैन श्रेष्ठी धरनक। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना क्वेश्चन है, कुंभा किसका परम भक्त था? कुंभा जिसका परम भक्त था वो थे विष्णु। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। क्वेश्चन है नेक्स्ट, चित्तौड़गढ़ की किस रानी ने बादशाह हुमायूं से सहायता मांगी थी? चित्तौड़गढ़ की वो रानी जिसने बादशाह हुमायूं से सहायता मांगी थी उनका नाम है रानी कर्णावती। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना क्वेश्चन है, महाराणा उदय सिंह द्वितीय का राज्याभिषेक किया गया था। महाराणा उदय सिंह द्वितीय का राज्याभिषेक जो किया गया था ये किया गया था कुंभलगढ़ में। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना प्रश्न है, महाराणा उदय सिंह ने उदयपुर की नींव कब डाली थी? तो महाराणा उदय सिंह जो है इन्होंने उदयपुर की नींव डाली थी 1559 ईस्वी में। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगर आप इन क्वेश्चंस के आंसर्स नहीं दे पा रहे हो तो आप वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़िए और फिर इसका आंसर आप दे सकते हो। अगला प्रश्न है, वैद्यनाथ मंदिर की प्रशस्ति किसने लिखवाई थी? वैद्यनाथ मंदिर की जो प्रशस्ति लिखवाई गई थी इसकी प्रशस्ति लिखवाई गई थी महाराणा संग्राम सिंह द्वितीय के द्वारा। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, मान चरित्र की रचना किसके द्वारा की गई? मान चरित्र की जो रचना की गई थी इसकी रचना की गई थी राय मुरारी दास के द्वारा। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, चंद्रोदय, रागमंजरी, नृतन निर्णय आदि ग्रंथों की रचना किसने की? चंद्रोदय हो गया, रागमंजरी हो गया, नर्तन निर्णय हो गया, ये सभी जो ग्रंथ हैं इसकी रचना किसके द्वारा की गई? तो इन सभी ग्रंथों की रचना की गई थी पुंडरीक विट्ठल के द्वारा। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना प्रश्न है, जय सिंह की मिर्जी राजा की उपाधि प्रदान की थी। जय सिंह को जो मिर्जा राजा की उपाधि प्रदान की गई थी ये मिर्जा राजा की उपाधि इनको किसके द्वारा प्रदान की गई थी? तो जय सिंह को मिर्जा राजा की उपाधि प्रदान की गई थी शाहजहां के द्वारा। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, जय सिंह चरित्र की रचना किसने की थी? जय सिंह चरित्र की अगर बात की जाए तो इसकी रचना की गई थी रामकवि के द्वारा। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, जीज मोहम्मद शाही एवं जय सिंह कारिका नामक ज्योतिष ग्रंथ की रचना किसने की थी? एक तो है जीज मोहम्मद शाही और एक है जय सिंह कारिका। ये दोनों ही ग्रंथ हैं और इन दोनों ग्रंथों की रचना किसने की थी? ये ज्योतिष ग्रंथ हैं और इनकी रचना की गई थी सवाई जय सिंह नैनष्ट के द्वारा। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, जयपुर नरेश सवाई जय सिंह ने किस युद्ध में मराठों को सेना को पराजित किया था?
वो युद्ध जिसमें जयपुर नरेश सवाई जय सिंह ने मराठों की सेना को पराजित किया था और वो युद्ध था पिल शुद्ध का युद्ध। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, जयपुर को गुलाबी रंग दिया गया। जयपुर को गुलाबी रंग जिसके द्वारा दिया गया उनका नाम है महाराजा सवाई राम सिंह द्वितीय। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, अमीर खां पिंडारी की टोंक का नवाब स्वीकार किया गया था। जो अमीर खां पिंडारी हैं इनको टोंक का नवाब कब स्वीकार किया गया था? तो इनको टोंक का नवाब स्वीकार किया गया था 9 नवंबर 1817 में। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, दलपुंगल दलपंगुल की उपाधि धारणा किसकी है? ये जो दलपुंगल की उपाधि है ये किसको दी गई थी? दलपुंगल का मीनिंग होता है विश्व विजेता, जिन्होंने दुनिया को जीत लिया हो। तो ये उपाधि जिनको मिली हुई है वो वो मिली हुई है पृथ्वीराज चौहान तृतीय को। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, रणथंभौर में चौहान वंश की शुरुआत पृथ्वीराज चौहान रणथंभौर में चौहान वंश की शुरुआत किनके द्वारा की गई थी? तो रणथंभौर में चौहान वंश की जो शुरुआत की गई थी वो की गई थी गोविंद राज के द्वारा। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। इसके बाद अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवन के प्रारंभिक दिनों में महाराणा सांगा को आश्रयदाता कौन बने थे? जीवन के जो प्रारंभिक समय था महाराणा सांगा का, इसमें इनके आश्रयदाता कौन बने थे? तो इनके आश्रयदाता बने थे आमेर के कर्मचंद्र पेवार। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, गागरोन का युद्ध किनके मध्य हुआ था? गागरोन का जो युद्ध हुआ था ये जिनके मध्य हुआ था उनका नाम है राणा संग्राम सिंह एवं मांडू के सुल्तान महमूद। इन दोनों के बीच गागरोन का युद्ध हुआ था। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना प्रश्न है, इतिहास प्रसिद्ध किस युद्ध में महाराणा सांगा के नेतृत्व में राजपूताना के अधिकांश शासक अधिकांश राजपूत शासक मुस्लिम आक्रांता के विरुद्ध लड़े थे? तो जो इतिहास के प्रसिद्ध युद्ध था जिसमें महाराणा सांगा के नेतृत्व में राजपूताना के अधिकांश राजपूत शासक मुस्लिम आक्रांता के विरुद्ध लड़े थे वो युद्ध था खानवा का युद्ध। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, किस युद्ध में विजय के बाद भारत में मुगल शासन स्थायी हो गया? वो युद्ध जिसमें विजय के बाद भारत में मुगल शासन स्थायी हो गया तो वो युद्ध था खानवा का युद्ध। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना प्रश्न है, निम्न में से किस राजपूत शासक ने अकबर के नागौर दरबार में उपस्थित होने के बावजूद उसकी अधीनता स्वीकार नहीं की? तो वो राजपूत शासक जिनके अकबर के नागपुर दर, नागौर दरबार में होने के बावजूद भी उनकी अधीनता स्वीकार नहीं की, वो शासक थे प्रहा राव चंद्रसेन इनका नाम है। प्रहा राव चंद्रसेन इनका नाम है और इन्होंने अकबर की अधीनता को स्वीकार नहीं किया था। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना प्रश्न है, महाराणा प्रताप के अलावा राजपूताने का वह पहला शासक जिसने मुगल अधीनता स्वीकार करने की अपेक्षा कष्टों का मार्ग अपनाते हुए सतत युद्ध की नीति जारी रखी थी? तो उनका जो नाम है जिन्होंने सतत युद्ध की नीति जारी रखी कष्टों के अपेक्षा, तो ये व्यक्ति का नाम है राव चंद्रसेन। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना क्वेश्चन है, बीकानेर के शासक एवं राव जैतसी को हराकर 1541 ईस्वी में बीकानेर पर अधिकार करने वाले जोधपुर के महाराजा का नाम क्या है? तो जिन्होंने 1541 ईस्वी में बीकानेर पर अधिकार करने वाले जो जोधपुर के महाराजा थे वो थे, उनका नाम है राव मालदेव। इन्होंने राव जैतसी को हराया 1541 में और बीकानेर पर अधिकार कर लिया। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, कर्नल टोड द्वारा समुद्र में फेंका गया शिलालेख कौन सा था? वो शिलालेख जो कर्नल टोड के द्वारा समुद्र में फेंक दिया गया था वो शिलालेख है मान मोरी का लेख। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से असंगत आपको बताना है, शिलालेख और प्रशस्ति लेखक कौन कौन है? तो घटियाला को सोम शिलालेख, नाथ प्रशस्ति आम्र कवि, बिजोलिया का गुणभद्र शिलालेख, लुणवसही का रोमे सोमेश्वर नेमिनाथ मंदिर की प्रशस्ति। अब इनमें जो करेक्ट है वो क्या है? तो इनमें जो असंगत है वो है घटियाला के सोम शिलालेख, ये इनकरेक्ट है। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना प्रश्न है, रघुकुल में या तो रामचंद्र ने पितृभक्ति का ज्वलंत उदाहरण दिखलाया था या फिर गुहिल वंश के राजकुमार ने। तो वो गुहिल वंश के राजकुमार कौन थे जिन्होंने पितृभक्ति का ज्वलंत उदाहरण दिखाया था? तो वो जो है उनका नाम है चूंडा, ये रघुवंश से बिलोंग करते हैं। ये ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, मंडोर के राव चूंडा राठौर की पुत्री हंसाबाई का विवाह किससे हुआ था? इनकी जो पुत्री थी हंसाबाई, इनका विवाह किससे हुआ था? इनका विवाह हुआ था राणा लाखा से। ये ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, महाराणा कुंभा ने विजय स्तंभ कब बनवाया था? महाराणा कुंभा ने विजय स्तंभ जो बनवाया था, ये विजय स्तंभ इन्होंने बनवाया था सांगरपुर सारंगपुर के युद्ध में विजय के उपलक्ष्य में ये विजय स्तंभ इन्होंने बनवाया था। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना क्वेश्चन है, कुंभलगढ़ के दुर्ग का प्रमुख शिल्पी कौन था? कुंभलगढ़ का जो दुर्ग था इसका प्रमुख शिल्पी कौन था? तो इसका प्रमुख शिल्पी था मंडन। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला अपना प्रश्न है, बूंदी में मराठों को आमंत्रित किसने किया था? बूंदी में मराठों को आमंत्रित करने वाले जो व्यक्ति हैं उनका नाम है रानी आनंद कुंवरी। इन्होंने बूंदी में मराठों को आमंत्रित किया था। सी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, किस मुगल बादशाह ने कोटा को बूंदी से स्वतंत्र कर नई रियासत बनाई थी? वो मुगल बादशाह जिन्होंने कोटा को बूंदी से स्वतंत्र कर नई रियासत बनाई वो बादशाह है शाहजहां। ए ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, जैसलमेर के शासक मूल राज ने ईस्ट इंडिया कंपनी से संधि कर राज्य की सुरक्षा का जिम्मा अंग्रेजों को दे दिया। यह संधि किसके द्वारा की गई थी? यह संधि कब की गई थी? तो यह संधि की गई थी 1318 ईस्वी में। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है 1348 ईस्वी में कल्याणपुर नगर, वर्तमान करौली जिसको बोला जाता है, किसके द्वारा बसाया गया था? तो वर्तमान में जो करौली है जिसे पहले कल्याणपुर नगर के नाम से जाना जाता था, ये बसाया गया था अर्जुन पाल यादव के द्वारा। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। राजस्थान वस्तुनिष्ठ हल्दी घाटी के युद्ध में उपस्थित था। हल्दी घाटी के युद्ध में जो व्यक्ति उपस्थित था उनका नाम है अल बदायूनी। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है महाराणा प्रताप की छतरी कहाँ पर है? महाराणा प्रताप की छतरी की अगर बात की जाए तो इनकी छतरी है बड़ौली में। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है 1298वां क्वेश्चन है अपना, हल्दी घाटी को मेवाड़ का थर्मोपोली तथा दिवेर को मेवाड़ का मैराथन किसने कहा था? तो हल्दी घाटी को मेवाड़ का थर्मोपोली और दिवेर को मेवाड़ का मैराथन जिसने कहा था उनका नाम है James Tod. B D option इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है आहड़ की महासतियों में सबसे पहली छतरी किसकी है? तो आहड़ की महासतियों में सबसे पहली छतरी जो है वो छतरी है महाराणा अमर सिंह की। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है 26 जनवरी 1620 को महाराणा अमर सिंह प्रथम का देहांत हुआ था। तो ये जो देहांत हुआ था कहाँ पर हुआ था इनका देहांत? तो इनका देहांत हुआ था उदयपुर में। तो दोस्तों ये थी राजस्थान जीके के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। इसका पीडीएफ आप हमारे वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हो। हमारी वेबसाइट है www.dsguruji.com, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you so much. Thanks for watching.